नमस्कार, मेरा नाम हिमांशु है, आप Bihar Ek Soch देख रहे हैं। देखिए, 14 जनवरी मकर संक्रांति के दिन राबड़ी आवास पर Tejashwi Yadav और Nitish Kumar के तरफ से जो दही चूड़ा का आयोजन भोज किया गया था उसे अब रद्द कर दिया गया है। देखिए, बड़ी खबर आपको दे रहे हैं क्योंकि कल देर रात जिस प्रकार जेडीयू के पूर्व अध्यक्ष व पूर्व मंत्री शरद यादव के दुखद घटनी घटना का जो खबर सामने आया, उनका निधन हो गया। पिचहत्तर साल के उम्र में उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। गुरुग्राम के फोर्टिस अस्पताल में उन्होंने अंतिम सांसें ली। इस बात की जानकारी उनकी बेटी ने सबसे पहले ट्विटर पर दिया कि पापा अब इस दुनिया में नहीं रहे। देखिए, भावुक करने वाला क्षण था। और उसके बाद से लालू प्रसाद यादव भी अपने पुराने साथी मित्र और यहाँ तक कि शरद यादव को बड़े भाई भी कहें और भावुक होकर लालू प्रसाद यादव ने भी वीडियो के माध्यम से, फिलहाल तो सिंगापुर में लालू प्रसाद यादव हैं, वीडियो के माध्यम से कहते हैं कि शरद यादव के आत्मा को भगवान शीघ्र शांति प्रदान करे। देखिए, Nitish Kumar, तमाम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अहले सुबह आज राहुल गांधी भी उनके दिल्ली आवास पे पहुंचे थे। देखिए, तमाम देश के नेता उनको शोक जता रहे हैं, बधाई, शोक शोक जता रहे हैं क्योंकि बड़े नेताओं में से एक शरद यादव का कद था और शरद यादव के इस दुनिया से चल जाना कहीं ना कहीं एक प्रकार से क्षति है राजनीतिक दुनिया के लिए। देखिए, इस कड़ाके के ठंड में भी कहीं ना कहीं सियासी गलियारों में अब शोक की लहर दौड़ गई है। शरद यादव के निधन से पूरी राजनीतिक दुनिया में अब शोक की लहर दौड़ गई है और आज तमाम लोग, देखिए, Nitish Kumar और Tejashwi Yadav भी दिल्ली जाने वाले हैं। शरद यादव का वहाँ पे जो घर है, आज Nitish Kumar और Tejashwi Yadav भी वहाँ जाने वाले हैं। इसी के लिए जो दही चूड़ा का आयोजन किया गया था 14 जनवरी को मकर संक्रांति के दिन, उसे अब रद्द कर दिया गया है। और देखिए, पटना राबड़ी आवास यानी कि टेन सर्कुलर रोड के बाहर जो लोग 14 जनवरी को भीड़ लगता था, दही चूड़ा का आयोजन होता था, इस साल नहीं हो पाएगा क्योंकि शरद यादव के निधन से अब उस प्रोग्राम को रद्द कर दिया गया है। और Tejashwi Yadav साथ ही बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar आज दिल्ली जाने वाले हैं। शरद यादव के निधन पर Tejashwi Yadav और Nitish Kumar जाएंगे। देखिए, बड़ी खबर आपको दे रहे हैं क्योंकि 14 जनवरी को मकर संक्रांति के दिन जो आयोजित किया गया था दही चूड़ा का भोज टेन सर्कुलर रोड राबड़ी आवास पर Tejashwi Yadav के तरफ से, उसे रद्द कर दिया गया है। तो ये बड़ी खबर आपको दे रहे हैं। और जिस प्रकार कल दुखद घटना सामने आई शरद यादव के निधन को लेकर, उस पर भी अब सियासी गलियारों में कहीं ना कहीं शोक की लहर दौड़ गई है। सभी लोग ट्वीट कर रहे हैं और शोक जता रहे हैं। लालू प्रसाद यादव ने भी शोक जताया और लालू प्रसाद यादव के करीबी रहे हुए हैं और लालू प्रसाद यादव ने तो बड़े भाई भी कहें और आत्मा के शांति के लिए भगवान से प्रार्थना की है। लगातार एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं, आप Bihar Ek Soch पर बने रहें। धन्यवाद।